तो यहां पर खास बात क्या उभर कर सामने आती है, अगर हम पुराने आंकड़ों को खंगालें, BJP और कांग्रेस में सीधी लड़ाई 161 सीटों पर हुई। कुछ आंकड़े ऐसा भी कहते हैं कि एक सौ बयानवे था, हम 161 का आंकड़ा ले रहे हैं, हालांकि जो स्ट्राइक रेट है, विन परसेंटेज है, दोनों में बराबर है। इन 161 में से एक सौ सैंतालीस BJP जीत गई थी और 9 कांग्रेस, 5 अन्य के खाते में चली गई थी। दो की लड़ाई में तीसरे को फायदा हो गया था। स्ट्राइक रेट इक्यानवे फीसदी और एक सौ बानवे में से एक सौ अठहत्तर का भी एक आंकड़ा है, स्ट्राइक रेट वही इक्यानवे बानवे फीसदी आता है। BJP की क्षेत्रीय दलों से जो टक्कर हुई 2019 में, तब चुनाव पूर्व गठबंधन नहीं था, एक सौ अट्ठानवे सीटों पर हुई। इसमें BJP 116 पर जीती और अन्य के खाते में छिहत्तर गई, उनसठ फीसदी, यानी कि इक्यानवे से गिरकर BJP का ग्राफ उनसठ फीसदी, लेकिन यह भी बहुत कंफर्टेबल पोजीशन है, साठ फीसदी, उनसठ फीसदी, आप सीट जीत गए, you home and dry. और जहां पर मुकाबला त्रिकोणीय या फोर कॉर्नर फाइव कॉर्नर था, तिरानवे ऐसी सीटें थी, इनमें BJP के खाते में चालीस सीटें आई और अन्य के खाते में इकतालीस सीटें और कांग्रेस बारह। अब यहां पर यह चुनाव पूर्व गठबंधन जो India बना रहा है और लगातार nitishkumar ताल ठोक रहे हैं कि 450 475 सीटों पर विपक्ष एक साझा उम्मीदवार खड़ा करेगा, तो जो ये आंकड़े हैं क्या ये परेशानी का सबब बन सकते हैं BJP के लिए, या जो चीजें कागजों में अच्छी लगती हैं वो जमीन पर बाज दफा उतरती भी नहीं है। और उत्तर प्रदेश का 2019 का लोकसभा चुनाव इस बात का परि मतलब झलक साफ देता दिखाई दिया था। बीएसपी समाजवादी पार्टी सामने तो आ गई थी, साथ आ गई थी, लेकिन कुल मिलाकर पल्ले हाथ पंद्रह सीटें लगी, बासठ सीटें BJP जीत गई थी। अब दूसरा अहम पहलू, कुछ राज्य हैं जो 2024 के अंतिम नतीजों को तय करने वाले हैं। चार राज्यों पर आज हम निगाह डालेंगे, पश्चिम बंगाल, बिहार, महाराष्ट्र और कर्नाटक। यहां एक सौ अट्ठावन सीटें आती हैं, बयालीस पश्चिम बंगाल, चालीस बिहार, अड़तालीस महाराष्ट्र और अट्ठाईस कर्नाटक। एक सौ चौबीस NDA ने जीती थी, एक सौ चौबीस।
मैं NDA शब्द क्यों इस्तेमाल कर रहा हूं? बिहार में 40 में से उनतालीस सीटें जीत गई BJP पर, तब जेडीयू एलजेपी के साथ गठबंधन था, तो BJP की 17, जेडीयू की 16, एलजेपी की 6 सीटें आई थी, कांग्रेस के हाथ एक सीट लगी थी। पश्चिम बंगाल में 18 सीटें जीती थी BJP ने। महाराष्ट्र में शिवसेना के साथ गठबंधन था और उस गठबंधन के चलते 48 में से 42 सीटें जीतने में BJP कामयाब हो गई थी, लेकिन अब वो गठबंधन नहीं है। 23 BJP की थी, 18 शिवसेना की। अब यहां गठबंधन अजीबोगरीब हो गया है, एनसीपी दो फाड़, शिवसेना दो फाड़। और कर्नाटक में 28 में से 25 सीटें जो जीती BJP ने।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP NEWS आपको रखे आगे।